चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप अपने प्राइवेट पार्ट्स की खुजली और जलन को मिटा सकते हैं, वो भी आसान से घरेलू नुस्खे से। दोस्तों, प्राइवेट पार्ट में खुजली होना आम बात है, फिर चाहे वह कोई पुरुष हो या महिला हो। ऐसे में जब आप कहीं बाहर होते हैं और तब आपके प्राइवेट पार्ट में खुजली होती है तो इस स्थिति में बहुत कष्टकारी हो जाता है। और दोस्तों, आप इस खुजली को मिटाने के लिए प्रोडक्ट लेकर के आते हैं मार्केट से और उससे हो सकता है कि आपको साइड इफ़ेक्ट भी हो जाए। तो आज मैं आपको एक ऐसा घर, घरेलू सरल नुस्खा बताती हूँ जिसका अगर आपने उपयोग कर लिया तो एक मिनट में आपको खुजली से छुटकारा मिल जाएगा, जलन से छुटकारा मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहली सामग्री हमें यहाँ पे चाहिए, ये है लहसुन। तो लहसुन आप सभी लोगों के घर में किचन में मिल जाएगा। तो इस लहसुन के करीबन हमें तीन कली लेने हैं। तो चलिए मैं इस तरीके से इसमें से तीन कली ले लेती हूँ। दोस्तों, अगर आज के नुस्खे को अगर आपने यूज कर लिया, आप यूज करके देखना, उसके बाद जब रिजल्ट मिले आप मुझे ज़रूर कमेंट करना कमेंट बॉक्स में। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने तीन कली ले ली हैं लहसुन की और इन कलियों का अब हम निकाल देंगे छिलका, यानी कलियों का हमें छिलका निकालना है। ये देखिए, तो ये देखिए दोस्तों, इस टाइप से आपको तीनों कलियों के छिलके निकालने हैं। तो चलिए मैं छिलका निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने तीनों लहसुन की कलियों के छिलके को निकाल दिया है। और अब इसका हमें करना क्या है, आप इसका पेस्ट बना लीजिए या आप इसको कद्दूकस कर लीजिए, आपको जैसी सुविधा लगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। अब हमें करना क्या है, मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी। और दोस्तों, इसके साथ साथ मैं आपको सावधानियां भी बताऊंगी वीडियो के लास्ट में, ताकि आपको कभी भी इस प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। तो आप इस तरीके के लहसुन का पेस्ट बना लीजिए। अब इसमें हमें दूसरी चीज़ ऐड करनी है, ये है ऑयल। कौन सा ऑयल है? सरसों का तेल। और ये भी जो तेल, बहुत से लोग तेल यूज नहीं करते हैं, लेकिन ये सरसों का तेल आपको पंसारी की दुकान पर आराम से मिल जाएगा और ऑनलाइन भी आपको आराम से मिल जाएगा। तो आप ये सरसों का तेल क्या करेंगे, इसमें से करीबन हम दो चम्मच सरसों का तेल इसी लहसुन के पेस्ट में ऐड कर देंगे।
अब आप इस तरीके से इसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाल दीजिए। ये देखिए, तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने लहसुन के पेस्ट में सरसों का तेल डाल दिया है दो चम्मच। अगर आप इसकी क्वांटिटी ज़्यादा बनाना चाहें, वैसे आपको ज़रूरत ही नहीं है, आपको इतने में ही आराम मिल जाएगा। मैंने बोला है आपको, जब आप पहली बार ही यूज करेंगे आपको देखना, आपको उसी टाइम एक मिनट में आराम मिलेगा प्राइवेट पार्ट्स की खुजली में और जलन में। आप इसको अच्छे से मिक्स कर दें और इसको मिक्स करने के बाद में आप इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें, यानी कि लहसुन के पेस्ट में सरसों का तेल डाल करके आप 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दें और 10 मिनट के बाद में आप इसको किसी छन्नी के माध्यम से इसको छान लें। तो ये देखिए, यहाँ पे जो ऑयल की कटोरी थी इसी में मैं छान लूँगी। तो आप इस तरीके से छन्नी को लीजिएगा और इस टाइप से इस तेल को छान लीजिए। 10 मिनट में अगर आप इसको छोड़ देंगे ना तो इससे होगा ये जो लहसुन का जो तत्व है वो आपको इस तेल में मिल जाएगा। और दोस्तों, इसमें जो मैंने लहसुन का यूज किया है, ये आपका जो खुजली में जो बैक्टीरिया हो जाते हैं ना, खुजली वाले बैक्टीरिया हो जाते हैं जो बहुत ज़्यादा खुजली करते हैं प्राइवेट पार्ट्स में, तो वो खुजली को ये मिटाएगा और बैक्टीरिया को ख़त्म करेगा, यानी कि जो ख़राब बैक्टीरिया उनको मारेगा ये लहसुन। तो आप इस तरीके से इसमें इसको छान लीजिए और ये देखिए, आप देख सकते हैं कलर चेंज है तेल का। अब इसको आप अच्छे से थोड़ा सा चम्मच से मिक्स कर लीजिए ताकि, हाँ, इसकी जगह पे आप इसका जो लहसुन का जो पेस्ट है इसकी जगह पे आप जूस भी यूज कर सकते हैं इसका। आप जूस जैसे जूस यूज करें तो आप आधा चम्मच जूस यूज कर सकते हैं। अब इसको आप मिक्स करके आप अपने प्राइवेट पार्ट्स को अच्छे से धो लीजिए, यानी कि इस ऑयल को लगाने से पहले आप अपने प्राइवेट पार्ट्स को अच्छे से क्लीन करिए और क्लीन करने के बाद में इस ऑयल को आप लगाइएगा तो दोस्तों आपको पहली बार में ही पूरा आराम, ये मैं गारंटी से कहती हूँ। आप इसको यूज करिएगा और जब आपको आराम मिले तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको फ़ायदा हुआ है या नहीं। तो आप इस तरीके से ऑयल लगा के और आप आराम से, आप रात में भी लगा सकते हैं सोने से पहले, या फिर दिन में किसी भी टाइम पर इस ऑयल को लगा सकते हैं। इस ऑयल को लगा लें और आधे घंटे के लिए यानी कि 30 मिनट के लिए इसको लगा करके छोड़ दीजिए। 30 मिनट के बाद में आप पानी से क्लीन कर लीजिए। तो दोस्तों इस तरीके से इसको आप यूज करें, आपको पूरा आराम मिलेगा, आपको जलन से खुजली से छुटकारा मिल जाएगा। और साथ ही साथ आप अपने प्राइवेट पार्ट को हमेशा साफ सुथरा रखें और क्लीन करके रखें। आप सफाई रखेंगे तो आपको कभी भी इस चीज़ का सामना नहीं करना पड़ेगा।
तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।